आज जिस case के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं उस case को बताने के लिए मैं काफी लंबे टाइम से सोच रहा था, लेकिन यकीन मानिए उसकी डिटेल्स में मैं जब गया तो मेरा दिल दहल गया। जी हाँ, कोई इतना भयंकर भी कांड बैठा सकता है ये ना तो मैंने सोचा था और ना ही कभी आप सोच सकते हैं। सब कुछ बताऊंगा आपको इस case के बारे में, लेकिन उससे पहले मेरा नाम है विकी और आप देख रहे हैं mysterious dunia का एक और बहुत ही कमाल का एपिसोड। आप प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दें और कमेंट्स में पिक में लिख दें ताकि कल की वीडियो में मैं आपको शॉर्ट आउट दे दूं। इस case को समझने के लिए हमें अमेरिका के कैलिफोर्निया में बने हुए कोस्टा मेसा में जाना पड़ेगा और समय था सन उन्नीस सौ इक्यानवे का। और यहीं कैलिफोर्निया में ही रहा करती थी ओमैमा नाम की लड़की। असल में इस लड़की का जन्म यहाँ अमेरिका में नहीं हुआ था, ये लड़की पैदा हुई थी इजिप्ट में और इजिप्ट में ही रहते हुए इस लड़की के ऊपर इसके पिता के द्वारा या फिर और भी कई लोगों के द्वारा बहुत ज्यादा अत्याचार किए गए। इसका पिता खुद यहाँ पर इसको सेक्सुअली अब्यूज कर रहा था, उसको फिजिकली टॉर्चर करता और ना सिर्फ इसको कर रहा था बल्कि इसकी मां को भी यहाँ साथ में उसने लपेटे में ले रखा था। इतना ही नहीं, यहीं इजिप्ट में रहते हुए ओमैमा के पिता ने ओमैमा के जेनिटल म्यूटिलेशंस भी करवा डाले थे। मतलब कि यहाँ उसके प्राइवेट पार्ट से क्लिटोरिस नाम का एक अंग ही काट डाला गया था और इसका परिणाम ये निकल कर आया कि जब भी यहाँ ओमैमा किसी के साथ भी संबंध बनाती तो ये संबंध बनाना उसके लिए किसी नरक से कम नहीं होता था। यहाँ उसको भयंकर दर्द झेलना पड़ता और इसी वजह से यहाँ ओमैमा बहुत ज्यादा परेशान रहने लगी, बहुत ज्यादा दिक्कतों में रहने लगी। अपने बाप के इस टॉर्चर से परेशान होकर ओमैमा ने मन ही मन में ठान लिया था कि वो अपने इस घर बार को छोड़कर, अपने परिवार को छोड़कर यहां से निकल लेगी। लेकिन कैसे? उसके पास पैसे नहीं थे, उसने हमेशा से ही गरीबी और भुखमरी को देखा था और इन्हीं सब चीजों से परेशान थी ओमैमा की मां खुद भी। और इन दोनों ने ही मिलकर प्लान बनाया कि क्यों ना वो इस घर को छोड़ दें और कहीं और जाकर रहने लगे। लेकिन इनके पास क्योंकि पैसे नहीं थे तो ये कहीं अच्छी जगह तो शिफ्ट हो नहीं सकते थे, इसलिए इन्होंने अपने घर को छोड़ा और एक झुग्गी झोपड़ियों वाले इलाके में इजिप्ट में ही आकर रहने लगे। अब यहां भी इन दोनों को पैसों की तंगी झेलनी पड़ रही थी, जिस वजह से यहाँ ओमैमा ने छोटे मोटे काम करने शुरू कर दिए और इन्हीं छोटे मोटे कामों को करते हुए उसको यहाँ पर एक अमेरिकन आदमी मिला जो कि यहाँ इजिप्ट की ऑयल इंडस्ट्री में काम कर रहा था। वो यहाँ नौकरी करते हुए अच्छा खासा पैसा कमा रहा था और इस पैसे के ऊपर ही नजर अब बन चुकी थी ओमैमा की भी। ओमैमा ने उसके साथ बातें करनी शुरू करी, दोनों के अच्छे खासे संबंध बन चुके थे और अब यहाँ ओमैमा को अंदर से ही फील हो रहा था कि ये उसके पास एकमात्र चांस है यहां से निकलने का, कहीं और जाकर शिफ्ट होने का और एक नई जिंदगी शुरू करने का। ओमैमा ने यहाँ उस अमेरिकन आदमी को इजिप्ट में रहते हुए ही मना लिया कि क्यों ना वो दोनों यहाँ शादी कर लें और शादी करने के बाद वो वापस अमेरिका शिफ्ट हो जाएं और वहीं पर अपना अच्छा सा करियर बनाएंगे। उस आदमी ने भी यहाँ ओमैमा को इस बात के लिए हाँ कर दिया और दोनों ने इजिप्ट में ही शादी कर ली। उन्नीस सौ छियासी का समय आ चुका था और अब यहाँ ओमैमा और वो लड़का जिसने ओमैमा के साथ शादी करी थी, दोनों यहाँ से जहाज पकड़कर सीधा अमेरिका शिफ्ट हो चुके थे। लेकिन यहाँ अमेरिका में शिफ्ट होने के साथ ही दिक्कतें आनी भी शुरू हो गई। दोनों एक दूसरे के साथ रहते हुए सारा दिन एक दूसरे के साथ लड़ते झगड़ते रहते, दोनों नशे पतों में भंड हो चुके थे। और अब यहाँ पर हमें पता है कि जिन रिश्तों के अंदर नशा पता घुस जाता है वो रिश्ता ज्यादा लंबा नहीं चलता और बिल्कुल ऐसा ही यहां भी हुआ। दोनों के बीच में डाइवोर्स हो चुका था। अब क्योंकि ज्यादा कुछ पैसा तो उसके पास था नहीं, इसलिए यहाँ पर शादी के बाद ओमैमा को उससे कुछ खास पैसा मिला नहीं कंपनसेशन के तौर पर, जिस वजह से यहाँ फिर से अब अमेरिका में ओमैमा अकेली पड़ चुकी थी। एक नए देश में नई नई लड़की शिफ्ट हुई है, उसके पास रहने के लिए जगह नहीं है, खाने के लिए खाना नहीं है, जेब में पैसा नहीं है, वो क्या करे। ऑब्वियसली यहाँ पर उसने छोटी मोटी नौकरियां करना शुरू कर दिया। जो नौकरी उसे मिलती वो सारा सारा दिन नौकरियां कर रही थी, बारह बारह अठारह अठारह घंटे की शिफ्टें लगा रही थी, जो भी काम मिलता वो उसे तुरंत हाँ कर देती। लेकिन यहाँ दिक्कतें काम करने में भी आ रही थी और वो दिक्कत ये थी कि उसको इंग्लिश नहीं आती थी। अब इंग्लिश नहीं आती और अमेरिका जैसे देश में इंग्लिश ना आना हमें पता है, वहां आपको लोग अनपढ़ ही समझेंगे। और बिल्कुल ऐसा ही ओमैमा के साथ हो रहा था। जो भी नौकरी वो पकड़ती, कुछ दिनों के बाद नौकरी वाला उसे वहां से निकाल देता और फिर से यहां पर अब ओमैमा अकेली पड़ चुकी थी। अंत में यहां पर बचा ओमैमा ने नैनी का काम करना शुरू कर दिया। वो लोगों के घरों में जा जाकर उनके बच्चों को संभालती, सिर्फ इसलिए ताकि वो लोग उन्हें बदले में खाना दे सकें। अब खाने के बदले यहाँ लोगों के बच्चे को संभाल रही थी, लेकिन फिर भी यहाँ ओमैमा अंदर से खुश नहीं थी। उसने स्टार्टिंग से ही भूखमरी देखी थी, उसने स्टार्टिंग से ही गरीबी देखी थी, लेकिन उसको हमेशा से ही पैसों से प्यार रहा था। अपने पैसों की भूख को ही पूरा करने के लिए ओमैमा ने छोटी मोटी चोरी चकारी भी करनी शुरू कर दी। जिन घरों में वो नैनी के तौर पर काम कर रही थी, बच्चों को संभालते संभालते जब वो वापस अपने घर पर जाती, अपने कमरे पर जाती, तो उस घर से कुछ सामान उठाकर चुपके से ले जाती और उन्हें बेचकर वो अपना गुजारा चला रही थी सही से। तब यहां पर उसको ध्यान आया कि क्यों ना वो लड़कों को ही पटाए और उनसे ही पैसा कमाए। जी हाँ, उसने सोचा कि वो किसी लड़के की कमजोरी को पकड़ेगी और उसे ब्लैकमेल करके उसे पैसे ऐंठेगी। उसने लड़कों को फंसाना शुरू किया और किस कदर उसके अंदर पैसों की भूख थी इसका अंदाजा आप यहीं से लगा लीजिए कि यहां उसने एक लड़के के साथ रिलेशनशिप शुरू किया और रिलेशनशिप शुरू करने के सिर्फ चौथे ही दिन उसने उस लड़के की ही शॉटगन को उसके ही घर में उतारा और सीधा उस लड़के के ऊपर जाकर तान दिया और कहा कि तुम्हारे पास घर में जितना भी कैश है तुरंत लाकर मुझे दे दो। अब वो लड़का बेचारा क्या करता, सामने एक लड़की हाथ में शॉटगन लेकर खड़ी है, उसके पास कोई और चारा नहीं था। उसने अपने घर में मौजूद सारा का सारा कैश इकट्ठा किया और इस मैडम को लाकर दे दिया। ये मैडम वहां से उसे ब्रेकअप करके अब जा चुकी थी। जहां उमैमा पहले रहा करती थी वहां इसके चोरी चकारी के कांड काफी ज्यादा हो चुके थे। तब यहां पर उमैमा को लगा कि अब वो इस जगह पर और ज्यादा नहीं रह सकती, उसे अपनी जगह शिफ्ट करनी होगी और इसी जगह को शिफ्ट करने के लिए वो वहां से उठकर कैलिफोर्निया आ गई और कैलिफोर्निया में रहते हुए भी वो लड़कों को फंसाने लगी, लड़कों से पैसे ऐंठने लगी। अब सिंपल भाषा में मैं कहूं, दो अक्षरों में कहूं तो यहां पर उमैमा एक गोल्ड डिगर क्रिमिनल बन चुकी थी। लेकिन यहां इस कैलिफोर्निया में ही आते ही यहां ओमैमा को मिला बिल नैंसन नाम का एक आदमी। असल में बिल नैंसन पहले अमेरिका की ही एयरफोर्स में पायलट हुआ करता था और इसे अच्छे से ज्ञान था कि कैसे जहाज को उड़ाया जाता है, कैसे जहाज में सामान को इधर उधर किया जाता है और कैसे जहाज के थ्रू ही स्मगलिंग की जाती है। अब इसने अपनी इसी कारीगरी का फायदा उठाया और कैलिफोर्निया में ही रहते हुए इसने ड्रग्स को जहाज़ों के थ्रू स्मगल करना शुरू कर दिया। अब हमें पता है कि जो दो नंबर के कामों में उतरता है उसके पास बहुत मोटा पैसा आ जाता है। अब यहाँ बिल के पास भी बहुत मोटा पैसा आ चुका था। अब उस पैसे को खर्च करने के लिए इसे चाहिए थे लोग जिनके ऊपर वो उड़ा सके। इसने अपने कलेक्शन में काफी सारी गाड़ियां ऐड करी और साथ ही यहाँ पर वो महंगे महंगे कपड़े डालता, हाथों में चैन वगैरह डालकर, घड़ियां वगैरह डालकर वो सीधा अपनी लाल कलर की एक कॉर्वेट गाड़ी में निकलता और इधर उधर धक्के खाता रहता सारा दिन, सिर्फ इस उम्मीद में कि लोग उसे देखें, लोग उसे अटेंशन दें। और यहाँ पर उसे अटेंशन तो मिली, लेकिन किसी और की नहीं बल्कि ओमैमा की ही। बिल भी यहाँ पर कैलिफोर्निया में अपनी पुरानी जगह छोड़कर शिफ्ट हुआ था ताकि वो एक नई जिंदगी यहाँ शुरू कर सके, यहाँ पर अपना नया दो नंबर का धंधा शुरू कर सके। और ऐसी ही लड़की यहाँ ओमैमा भी रह रही थी। जब ओमैमा ने पहली बार उस लाल कलर की गाड़ी में बिल को देखा तो उसकी नजर उसके ऊपर ही टिक गई और उसने सोच लिया था कि किसी भी तरह अभी इस मुर्गे को फंसाना है। अब यहाँ ओमैमा ने बिल की गाड़ी का पीछा करना शुरू किया। उन्नीस सौ इक्यानवे की एक शाम हो चुकी थी और उसी शाम यहाँ पर बिल ने अपनी गाड़ी एक बार के बाहर रोकी और सीधा गाड़ी से उतरकर अंदर चला गया। ओमैमा भी उसके पीछे पीछे गई और उसको नोटिस करने लगी कि आखिर बिल करता क्या है। बिल ने वहां पर बहुत सारी ड्रिंक्स वगैरह ली और पूल वगैरह खेलने लग गया। बहुत सारा कैश उसने पूल की टेबल पर रखा। अब ओमैमा सामने खड़ी देख रही है किसके पास तो बहुत सारा पैसा है। अब एक लड़की जिसने अपना धंधा बना रखा हो लड़कों से पैसे ऐंठने का, उनको ब्लैकमेल करके या फिर अपने चंगुल में फंसाकर या फिर इमोशनल करके कैसे भी, अब उसके लिए तो ये सामने एक सोने की थाली पड़ी हुई थी। अब इस थाली के रूप में था बिल नेल्सन। ओमैमा ने जाकर पूल वाली टेबल पर ही बिल से बात करनी शुरू करी, उसके साथ अपनी चैटिंग वगैरह शुरू करी, दोनों एक दूसरे के साथ घुलने मिलने लगे थे। और क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे कि एक हफ्ते तक डेली इसी बार में रोज रात को मिलने के बाद आठवें दिन तो इन दोनों जनाबों ने मिलकर आपस में शादी कर ली थी। सिर्फ आठवें दिन ही यहाँ ये जोड़ा अब शादीशुदा हो चुका था। और यहाँ शादी भी किसी और तरीके से नहीं बल्कि ओमैमा के इजिप्शियन तरीके से ही इजिप्ट के एक प्रीस्ट से करवाई गई थी, वो भी फोन के ऊपर। जी हाँ, इन दोनों की शादी फोन पर एक प्रीस्ट ने करवाई थी अमेरिका में बैठाकर। अब इन दोनों की तो शादी हो चुकी थी। बिल यहाँ पर बहुत ज्यादा खुश था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उसकी उम्र छप्पन साल की थी और ओमैमा की सिर्फ तेईस साल की। बिल इसलिए खुश था कि उसको यहाँ उसकी आधी उम्र की घरवाली मिल गई है। उसको लेकर वो सारा सारा दिन उसके गले में हाथ डालकर बाजारों में घूमता रहता, उसको गाड़ियों में घुमाता। और यहाँ खुश ओमैमा भी थी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उसको लग रहा था कि जो उसका घरवाला है, एक तो उसकी इनकम और ऊपर से उसके दिन कम, बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन यहाँ इन दोनों का आपस में बन चुका था। लेकिन यहाँ बहुत बहुत कुछ बदलने भी वाला था और बदलना शुरू हुआ तब जब यहाँ पर बिल ने अपने पत्ते खोलने शुरू किए और इन पत्तों के रूप में सबसे पहला पत्ता आया एक झूठ का। जी हाँ, बिल ने यहाँ पर ओमैमा से छुपाया था कि वो पहले से ही शादीशुदा है। ओमैमा को अब तक लग रहा था कि वो शादीशुदा होगा, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है, हो सकता है उसका तलाक हो गया हो, हो सकता है उसकी बीवी मर गई हो या फिर उसके कोई बच्चे बच्चे ना हो। ओमैमा को अभी तक यही पता था कि बिल अकेला रहता है। उसने कभी पूछने की भी कोशिश नहीं करी थी कि तुम्हारी बीवी के साथ क्या हुआ होगा या फिर तुम्हारे बच्चे कहां पर हैं। लेकिन अब बिल ने बताया कि वो पहले से ही शादीशुदा है और उसने यहां पर अपनी पत्नी के साथ डाइवोर्स फाइल किया हुआ है।
फाइल किया हुआ है लेकिन डाइवोर्स हुआ नहीं है। मतलब ये जो दूसरी शादी बिल ने ओमैमा के साथ करी थी वो लीगल नहीं थी। अब इस बात को जैसे ही ओमैमा ने जाना वो बहुत ज्यादा टेंशन में आ गई, उसको बहुत ज्यादा गुस्सा आया बिल के ऊपर। खैर यहाँ पर जैसे तैसे बिल ने उस टाइम पर तो ओमैमा को मना लिया कि कोई दिक्कत नहीं है, मेरा और मेरी पत्नी का डाइवोर्स जल्दी ही हो जाएगा और हम उसके बाद आराम से लीगली एक पति पत्नी बनकर रह सकते हैं, हम दोबारा यहाँ अमेरिका के कानूनों के हिसाब से शादी कर लेंगे, तुम उसकी टेंशन बिल्कुल मत लो, अभी तो हमारा हनीमून पीरियड है और हमें हनीमून पर जाना चाहिए। और हनीमून के लिए ये सीधा जहाज पकड़कर पहुंचे टेक्सास में। टेक्सास में यहाँ बिल की फैमिली रहा करती थी। अब जैसे ही बिल अपनी पत्नी यानी कि ओमैमा को लेकर अपने घर पहुंचा तो उसके घर वाले बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उसने अपनी बेटी से भी छोटी उम्र की लड़की से शादी कर ली थी। ओमैमा से बड़े तो बिल के बच्चे यहाँ उसकी फैमिली में मौजूद थे और जब उसके रिश्तेदारों ने जाना कि बिल ने ऐसा कांड बैठा दिया है, उसके रिश्तेदार बहुत ज़्यादा नाराज हुए और उनको घर से बाहर निकाल दिया। अब हनीमून पीरियड में ऐसा कुछ मूड ऑफ हो जाए तो कौन ही बर्दाश्त करेगा। इन दोनों ने वापस अपना तामझाम पैक किया और वापस जहाज पकड़कर कैलिफोर्निया शिफ्ट हो चुके थे। दिन आया 1 दिसंबर 1991 का। सुबह सुबह अभी हुई ही थी। बिल के घर के बराबर में ही यहाँ पर एक होजे नाम का व्यक्ति रहा करता था और सुबह सुबह जब होजे अपने बेड में सोया पड़ा था तभी उसने दरवाजे पर अपने मेन डोर पर खटपटाहट की कुछ आवाज़ें सुनी। वो आवाज़ें सुनकर सीधा अपने दरवाजे पर गया, लेकिन दरवाज़ा खोलने से पहले उसने सोचा कि क्यों ना वो एक बार झांक कर देख ले बाहर खिड़की से कि आखिर बाहर है कौन। उसने साइड में झांक कर देखा और बाहर एक लाल कलर की कॉर्वेट खड़ी हुई थी। वो इस गाड़ी को तो जानता था, लेकिन असल में उस गाड़ी में उस टाइम पर कोई बैठा ही नहीं था, ना ही उसके दरवाजे पर कोई खड़ा था। अब कोई खड़ा ही नहीं है, ना ही कोई गाड़ी में बैठा हुआ है, तो एक खटखट आखिर किसने की थी? वो इस बात में कंफ्यूज हो गया और उसने इस दरवाजे को नहीं खोला। वो वापस जाकर अपने बेड में आराम से सो गया। और तब यहाँ शाम का टाइम आया। इसी दिन शाम को दोबारा से उसके दरवाजे पर खटखट हुई और अब की बार वो फिर से अपने दरवाजे पर गया। उसने साइड में से झांक कर देखा कि आखिर बाहर कौन है जो भसड़ मचा रहा है। उसने देखा कि बाहर ओमैमा खड़ी हुई है और लाल कलर की वो कॉर्बेट अभी भी उसके घर के बाहर ही खड़ी है। उसने तुरंत ओमैमा को देखकर दरवाजा खोला, क्योंकि वो ओमैमा को जानता था, वो उसकी पड़ोसी ही तो थी। उसने ओमैमा के लिए दरवाजा खोला और खुद वो बाहर चला गया। ओमैमा का हाल देखकर वो भी दंग रह गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ओमैमा के शरीर पर जगह जगह खून लगा हुआ था, उसको खुद यहाँ चोटें लगी थी, उसके गले में काफी सारी खरोचें आई हुई थी, उसके हाथ पैरों में यहाँ खरोचें थी। इन्हें देखकर होजे ओमैमा से बोलने लगा कि तुम्हें आखिर क्या हुआ है, तुमको किसने कूटा है? तब यहाँ पर ओमैमा ने बोला कि मेरी और बिल की आखिर लड़ाई हो गई थी और इस लड़ाई में मैंने सेल्फ डिफेंस में आकर बिल को निपटा दिया। अब ये चीज जानते ही होजे बहुत ज्यादा हैरान हो गया कि तुमने बिल को कैसे मारा, तुम यहाँ 23 साल के हो, वो 56 साल का है, तुमने अकेले बिल को कैसे निपटा दिया। ये चीजें बाद की बात थी, लेकिन अब यहाँ ओमैमा ने होजे के सामने एक बहुत ही अजीब सी रिक्वेस्ट रखी। उसने कहा कि मैंने बिल को तो निपटा दिया है, लेकिन उसकी लाश जो है वो मैंने काफ़ी सारे टुकड़ों में कर दी है और उन टुकड़ों को मैंने एक बहुत बड़ी थैली में भरकर इसी लाल कलर की रेड कॉर्बेट में रखा हुआ है और इसमें पीछे वाली सीट का दरवाज़ा अगर तुम खोल कर देखोगे तो तुमको उसकी लाश के छोटे-छोटे टुकड़े मिलेंगे। ये चीज़ कंफर्म करने के लिए पहले होजे उस गाड़ी के पास गया, उसने पीछे वाला दरवाज़ा खोला और उस थैली के मुंह को खोलकर अंदर झांक कर देखा। उसके अंदर यहाँ बिल का दिल भी पड़ा हुआ था, उसके फेफड़े वगैरह थे, उसकी आंतें वगैरह थी, सब यहाँ छोटे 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 टुकड़ों में भरकर उस थैली में रखा गया था। ये चीज़ देखते ही उसने वापस उस थैली को अंदर बंद किया और दरवाज़ा अंदर से बंद किया और अब ओमैमा को देखने लगा। ओमैमा को देखते ही ओमैमा ने बोला कि तुम बिल्कुल टेंशन मत लो, मैंने बिल को इस तरीके से मारा है कि कोई उसकी लाश की पहचान ही नहीं कर पाएगा, लेकिन मुझे अब इस लाश को ठिकाने लगाने के लिए ही तुम्हारी मदद चाहिए है। होजे भी कंफ्यूज हो गया कि हाँ बताओ क्या मदद चाहिए है। उमैमा ने कहा कि मुझे इस लाश को ठिकाने लगाना है और ठिकाने लगाने का काम तुम्हारा है, तुम इसको कहीं जाकर डंप करके आओगे और ऐसी जगह डंप करना है कि कोई इसे पहचान ही ना पाए। पहली बात तो ये लाश ही किसी को ना मिले और अगर मिल भी गई तो कोई इसे पहचान ना पाए। अब होजे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया कि वो ये काम क्यों करे, ऑब्वियसली ओमैमा की वो हेल्प क्यों करेगा। तब यहाँ ओमैमा ने उसे ऑफर दिया कि अगर तुम ये काम मेरा कर दोगे तब मैं तुमको दो तो मोटर बाइक दिलवाऊंगी और साथ ही में पिचहत्तर हजार यूएस डॉलर्स कैश में दूंगी ये काम करने के लिए। ये चीज़ सुनकर होजे थोड़ा शांत हुआ। उस टाइम पर उसके मन में लालच आ गया था ओमैमा को देखकर, लेकिन यहाँ ओमैमा से उसने थोड़ा टाइम मांग लिया। उसने कहा कि ठीक है, तुम ये लाल कलर की गाड़ी जो है वो मेरे घर के बाहर ही छोड़ दो, इस लाश को भी इसी में पड़ा रहने दो, तुम जाकर अपने घर में अपने कपड़े वगैरह बदल लो, खुद के शरीर पर जो खून वगैरह लगा हुआ है इसको साफ कर लो, तब तक मैं कुछ सोच लेता हूं कि मुझे क्या करना है, तब मैं तुम्हें रिप्लाई दूंगा कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा या नहीं करूंगा। ओमैमा को उम्मीद थी कि यहाँ होजे उसको ना नहीं करेगा। वो उस गाड़ी को वहीं छोड़कर अपने बराबर वाले बिल वाले घर में ही चली गई और होजे अपने घर के अंदर घुस गया। अंदर जाते ही उसने तुरंत अपने लैंडलाइन से पुलिस को फोन कर दिया और सब कुछ बता दिया कि ऐसे ऐसे मेरी पड़ोसन आई थी और मुझे ये ऑफर देकर गई है कि एक लाश को ठिकाने लगाना है और वो लाश किसी और की नहीं बल्कि मेरे पड़ोसी बिल नेल्सन की ही है। पुलिस तुरंत चाव चाव करते हुए अपनी गाड़ियों के काफिले के साथ होजे के घर के बाहर पहुंच चुकी थी। तब तक यहाँ खुद ओमैमा अपने घर में नहा धो रही थी और उसने भी यहाँ गाड़ियों की आवाज़ें सुनी कि पुलिस आ गई है, ये किसने बुलाई है। उसको उस टाइम पर महसूस हो गया था कि होजे ने ही ये कांड किया होगा, शायद उसको अभी नहीं बताना चाहिए था इन सब के बारे में। खैर यहाँ पर पुलिस आ चुकी थी और पुलिस ने होजे के दरवाजा खटखटाया। होजे बाहर आया और उसने जाकर सीधा इशारा कर दिया कि ये बाहर जो लाल कलर की गाड़ी खड़ी है इसी के अंदर आपका माल छुपा हुआ है, आप जाकर तलाशी ले लीजिए और बराबर वाला बिल का घर है और इसकी जो कल्प्रिट है, इसकी जो आरोपी है वो भी यहाँ घर के अंदर ही है, उसको मैंने कपड़े वगैरह बदलने के लिए भेजा हुआ है। तुरंत पुलिस ने उस गाड़ी के पीछे वाले दरवाजे को खोला, थैली को बाहर निकाला और अंदर झांक कर देखा कि इसके अंदर तो बहुत सारे लाश के टुकड़े पड़े हुए हैं। लाश के टुकड़े को वापस फिर से समेटा गया और अब पुलिस वाली गाड़ी में रख दिया गया। तब यहाँ पुलिस की एक टीम उसी टाइम पर बिल वाले अपार्टमेंट में घुसी और अब यहाँ बारी थी बिल वाले घर को जांच करने की। उसी घर के अंदर मौजूद थी उस टाइम पर गोल्ड डिगर ओमैमा भी। पुलिस ने सबसे पहले तो बाथरूम का दरवाजा खटखटाकर ओमैमा को बाथरूम से बाहर निकाला और तब यहाँ पर उसके सामने ही उसके घर की जांच शुरू की गई। पुलिस को यहाँ पर काफी सारे छोटे-छोटे सूटकेसेस मिले और इन सूटकेसेस को खोलकर जब देखा गया तो पुलिस वाले हैरान हो गए इस तरह की दरिंदगी को देखकर कि उनमें से काफी सारे पुलिस वालों ने तो वहीं उल्टियां करनी शुरू कर दी। जी हाँ, उन सभी सूटकेसेस के अंदर छोटे-छोटे प्लास्टिक के बैग्स थे और उन सभी प्लास्टिक के बैग्स के अंदर बिल की लाश के टुकड़ों को भर भर कर रखा गया था। इस पॉइंट से यहाँ पर इस case की डिटेल्स बहुत बहुत ज़्यादा disturbing हो जाती है। अगर आप खाना वाना खा रहे हैं तो प्लीज़ इसको यहीं छोड़ दीजिएगा। जी हाँ, क्योंकि ओमैमा ने जो कांड बैठाया था बिल के साथ वो बहुत ज़्यादा disturbing था। तो हुआ यह था, जब यहाँ पुलिस ने उसको उस बाथरूम से बाहर निकाला तब पुलिस ने उस बाथरूम को वहीं बंद कर दिया उसकी जांच बाद में करने के लिए। ओमैमा यहाँ बाहर आ चुकी थी, पुलिस को सूटकेस वगैरह मिल चुके थे। पुलिस ने यहाँ एक साइड में टूटा हुआ लैंप भी देखा, वो भी खून से लदा हुआ था। साइड में ही एक प्रेस जो कि हम कपड़े वगैरह प्रेस करते हैं जिससे, वो आयरन यहाँ पर पड़ी हुई थी, वो भी यहाँ खून से सनी हुई थी। तब यहाँ पर पुलिस बेडरूम में घुसी बिल वाले, और बिल वाले बेडरूम में ही जो उसका बेड था वो भी पूरा का पूरा खून से सना हुआ था। उसके गद्दे को उतारा गया, गद्दे को यहाँ एविडेंस के तौर पर सीधा जमा किया गया। इसके अलावा यहाँ पर पुलिस को कुछ नहीं मिला। तब यहाँ पुलिस ये सारे सूटकेसेस वगैरह लेकर ओमैमा को लेकर और साथ ही इस मैट्रेस वगैरह को लेकर बाहर निकलने ही वाली थी। तब यहाँ पुलिस को याद आया कि उन्होंने बाथरूम को तो अभी देखा ही नहीं है जिसमें ओमैमा नहा रही थी। तब पुलिस वालों की एक टीम उस बाथरूम के अंदर घुसी और अंदर का नजारा देखकर उनका दिल दहल गया। जी हाँ, असल में यहाँ जिस बाथरूम में ओमैमा नहा रही थी वो नहा नहीं रही थी, बल्कि वो अपना बचा हुआ काम कर रही थी। आपको भी पता होगा कि जो बाथरूम में टब लगा होता है नहाने वाला, जिसके अंदर हम लेट कर नहाते हैं, उसके ऊपर एक पाइप लगा होता है जिसके ऊपर हम तौलिया वगैरह या फिर अपने कपड़े वगैरह डाल देते हैं और नहाने के बाद उन्हें पहनते हैं। लेकिन यहाँ इस पाइप के ऊपर कपड़े नहीं थे, बल्कि बिल के शरीर का एक बहुत बड़ा हिस्सा यानी कि छाती से लेकर पेट तक का एक हिस्सा बहुत सटीक तरीके से काटा गया था और उस हिस्से के अंदर हैंगर्स को फंसा कर उस हैंगर को ऊपर पाइप के ऊपर टांगा गया था। वो हिस्सा जब पुलिस ने देखा तो उनका दिल दहल गया कि ये सामने क्या किया हुआ है। और हद तो तब हो गई जब पुलिस वालों ने उस हिस्से को गौर से देखा तो उनको पता चला कि इसके ऊपर से तो पूरी की पूरी त्वचा भी उतार दी गई है। ये जो हिस्से सामने अभी वो देख रहे हैं ये बिना त्वचा के हैं, उसकी आंत यहाँ दिख रही थी सामने, उसके फेफड़ों का काफ़ी सारा हिस्सा यहाँ कटा हुआ दिख रहा था, उसका पेट भी यहाँ काफ़ी सारा दिख रहा था, उसका लीवर भी सामने ही चमक रहा था। और ये सब कुछ इतने सटीक तरीके से काटा गया था, ऐसा लग रहा था जैसे ये ओमैमा इस काम को करने में प्रो हो चुकी हो, ये बहुत पहले से ही ये काम करती आ रही हो। पुलिस वाले उस पूरे तामझाम को उतार कर अपने एविडेंस के तौर पर साइड में रख रहे थे। तभी पुलिस वालों की एक और टीम इस घर की किचन में गई और किचन में जाते ही वहां का हाल देखकर भी पुलिस वाले हैरान। जी हाँ, एक गैस के ऊपर टर्की मीट बन रहा था। टर्की मीट यह पहले ओमैमा जाकर लेकर आई थी और उन टर्की मीट के ऊपर जो तेल वगैरह होता है उस तेल में दो इंसानी हाथ तैर रहे थे। वो पूरे बन चुके थे, वो पूरे पक चुके थे और खाने के लिए अब तैयार थे और इनको खाने वाला कोई और नहीं बल्कि ओमैमा ही थी। इस किचन में रखे हुए फ्रिज की तरफ जब पुलिस ने देखा तो उनको पहले से ही शक था कि इस फ्रिज के अंदर से भी जरूर कुछ ना कुछ निकलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जिस चीज़ की अभी तक वो तलाश कर रहे थे वो उनको मिला नहीं था। जी हाँ, बिल का सर। जब जैसे ही पुलिस ने उस फ्रिज के दरवाजे को खोला तो उनकी नज़र सीधा फ्रीजर के अंदर गई। आइस फ्रीजर का दरवाजा उन्होंने खोला और उसके अंदर एल्यूमिनियम फॉइल के अंदर लपेट कर रखा हुआ था बिल का सर। पुलिस वालों ने उस सर को बाहर निकाला और नीचे से देखा कि उसके गले को भी बहुत सटीक तरीके से एक लाइन में काटा गया है। ऐसा लग रहा था जैसे इसको किसी मशीन से काटा गया हो। जब पुलिस वालों ने उस एल्यूमिनियम फॉइल को उतार कर देखा तो वो और ज्यादा हैरान हो गए ये जानकर कि ये सिर कच्चा नहीं है, मतलब इसको पहले ही पकाया जा चुका है, ये पहले ही डीप फ्राई किया जा चुका है और इसको खाने वाला अब फिर से कोई और नहीं बल्कि ओमैमा ही थी। तब यहाँ पर पुलिस वालों ने ओमैमा को झपा अपने साथ और पुलिस स्टेशन लेकर गए और वहां जाकर अब सिलसिला शुरू हुआ पूछताछ का। और इस पूछताछ के अंदर सबसे पहले जो stories बनाते हैं आम क्रिमिनल, उन्हीं की तरह ओमैमा ने भी एक story बनाई और इस story के हिसाब से ओमैमा ने कहा कि जनाब जिसकी लाश अभी आप पकड़ कर लेकर आए हैं ना, ये बिल नहीं है बल्कि ये तो बिल का कोई जानकार है और इस आदमी को बिल ने उसके घर में बुलाकर निपटा दिया था और बाद में उसके शरीर को ठिकाने लगा रहा था और उसने अपनी गाड़ी में भी रखा और मुझे कहा था कि ये जाकर सारा तामझाम होजे को दे देना, होजे अपने आप ठिकाने लगा देगा। तब पुलिस वालों ने कहा कि मैडम हम आपकी ये बात मान लेते, एक टाइम पर हम इसको सच मान लेते, लेकिन हमें वो सर मिला है और जो सर मिला है उसकी शक्ल बेशक डीप फ्राई की जा चुकी हो बट अभी भी पहचान में आ रही है कि ये कोई और नहीं बल्कि बिल खुद है। अब आप क्या जवाब देंगी हमें इस चीज का? तब यहां पर एक और कहानी बनाई ओमैमा ने और कहा पुलिस वालों को कि जनाब देखिए मैं तो पागल हूं। यही पॉइंट हमेशा क्रिमिनल पकड़ कर लेकर आते हैं, उन्हें अच्छे से पता होता है कि जब भी किसी कोर्ट के अंदर पुलिस वालों के सामने अगर हम प्रूव कर दें कि हमारी मेंटल स्थिति ठीक नहीं है, हमारा दिमाग सही से काम नहीं करता, हम पागल वागल हैं, तो हमें सज़ा कम मिलती है, हमारा ट्रायल ही शुरू नहीं होता। और काफ़ी सारे केसेस में तो मैंने ऐसे भी देखा है कि बहुत भयंकर भयंकर क्रिमिनलों को रिहा भी कर दिया जाता है सिर्फ इस बिहाफ पर कि जो भी उन्होंने कांड बैठाया हो वो उन्होंने जानबूझकर नहीं किया बल्कि वो पागल हैं तो उन्होंने ये काम कर दिया। अब इसी चीज़ का फायदा उठाने वाली थी ओमैमा खुद भी। उसने कहा पुलिस वालों को कि मेरे दिमाग के अंदर एक इजिप्शियन डेमन आ गया था, इजिप्शियन शैतान आ गया था और उस शैतान ने ही मुझे ये सारा काम करने के लिए कहा। उसने कहा कि मैं अपने पति का कत्ल कर दूं, मेरा दिमाग के ऊपर खुद का कंट्रोल नहीं था और पता नहीं मेरे से ये सब कुछ कैसे हो गया, मैं तो खुद ये चीज़ जानकर हैरान हूँ, मैं तो अपने पति से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, मैं इसके साथ कैसे कर सकती हूँ, प्लीज़ आप मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, मुझे छुट्टी दे दो। पुलिस वालों ने उसकी इस थ्योरी को भी नकार दिया क्योंकि जैसे ही उसने थ्योरी बनाई पुलिस वालों ने डॉक्टर को बुला लिया और डॉक्टर ने जैसे ही उसका ट्रीटमेंट किया उसका सब कुछ सामने आ गया कि ये तो कोई पागल वागल नहीं है, ये तो बिल्कुल एकदम ओके इंसान है, ये जो भी करेगी अपनी सोच समझ के ही करेगी। अब यहाँ पर जैसे ही ये बात ओमैमा को पता लगी तो उसने फिर से story बदल दी। उसने कहा कि जनाब ये देखिए जो आप सिर लेके आए हैं ये बिल का नहीं है, ये किसी और का है, बिल तो अभी अपने बिजनेस के सिलसिले से फ्लोरिडा गया हुआ है, आप जाकर देख लीजिए, बिल आपको वहीं मिलेगा, मुझे जाने दो, मुझे छुट्टी दे दो। ये सारी बातें वो अभी पुलिस वालों को समझा ही रही थी कि पुलिस वालों ने उसकी बातों को इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया और यहाँ उसकी अब चार्जशीट तैयार की जा रही थी। लेकिन यहाँ फिर से उसने पुलिस वालों को रोका, तब यहाँ पर वो एक और कहानी बनाकर लेकर आई। उसने पुलिस वालों से कहा कि जनाब, असल में तीस नवंबर की रात को, यानी कि एक नवंबर की बिल्कुल सुबह सुबह को हम दोनों के बीच में लड़ाई हो गई थी किसी बात को लेकर और उसने मुझे नशे में मारना शुरू कर दिया। अब वो क्योंकि मुझे मार रहा था तो मुझे अपना सेल्फ डिफेंस करना था और सेल्फ डिफेंस के चक्कर में आकर वो जो लैंप जिससे वो मुझे खुद मार रहा था वो लैंप मैंने उसके हाथ से छीना और क्योंकि वो नशे में था, उसके शरीर में ज़्यादा जोर नहीं था, तब मैंने वो लैंप उसे छीन कर उसके ही सिर में मारा और वो एक ही लैंप में निपट गया। अब मेरी क्या गलती है जनाब कि उसके शरीर में जान ही नहीं थी, वो इतनी जल्दी निपट गया, मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं था। तो इसीलिए ये जो भी कांड मैंने किया है वो मैंने अपने सेल्फ डिफेंस में किया है, इसलिए अब जो भी आप सज़ा मुझे देंगे वो प्लीज़ उसमें थोड़ी करवाइएगा। पुलिस ने सोचा कि हाँ ये एंगल हो सकता है, इसलिए हमें इस एंगल से भी जांच करनी चाहिए। अब इसकी जांच कैसे करें, बिल तो रहा नहीं जो उससे पूछ लें कि हाँ भाई बता तेरा और इसके बीच में झगड़ा हुआ था या नहीं हुआ था। तब यहाँ पर पुलिस ने फोरेंसिक्स का सहारा लिया और फोरेंसिक्स की एक टीम ने उमैमा को जांचा और उसके शरीर पर जितने भी निशान थे चोटों के उन सभी को जांचा। उसके साथ अगर कभी फिजिकल अब्यूज़ हुआ था उसके भी टेस्ट लिए गए, लेकिन इन सब में उमैमा क्लियर पाई गई। उसके साथ किसी भी तरह का कोई फिजिकल अब्यूज़ बिल द्वारा नहीं किया गया था। साथ ही यहाँ पर जो उसने निशान उसके शरीर के ऊपर पड़े हुए थे, गले पर थे वो कट के निशान और साथ में हाथों के ऊपर थे जो खरोचों के निशान, वो डिफेंसिव वुंड्स नहीं थे, मतलब कि वो निशान अपने बचाव में आकर नहीं लगे थे। ये निशान उमैमा ने खुद अपने शरीर पर बनाए थे, सिर्फ दिखाने के लिए, पुलिस वालों को गुमराह करने के लिए कि यहाँ ये सारा काम सेल्फ डिफेंस में हुआ है। तब यहाँ पर बिल की फैमिली को भी इसमें इंक्लूड किया गया और यहाँ सबसे पहले इंक्लूड हुई बिल की बेटी। बिल की बेटी ने ही यहाँ पुलिस को बताया कि जिस दिन उसके पिता का मर्डर हुआ था उसी दिन उसके पिता का उसके पास फोन भी आया था, क्योंकि उस दिन थैंक्स गिविंग डे था और इस थैंक्स गिविंग डे को विश करने के लिए ही बिल ने उसको फोन किया था और उसको खाने पर इन्वाइट किया था। साथ ही बिल ने यहाँ अपनी बेटी को बताया था कि उनकी जो नई माँ है, ऑब्वियसली यहाँ उसकी बेटी से भी छोटी थी वो, लेकिन रिश्ते में तो माँ ही हुई। तो यहाँ बिल ने बताया था कि वो अपनी नई ज़िंदगी और अपनी नई पत्नी से बहुत ज़्यादा खुश है और वो चाहता है कि तुम भी यहाँ आ जाओ, रात को बैठकर डिनर वगैरह करेंगे और आराम से इसका सेलिब्रेशन करेंगे। लेकिन, लेकिन यहाँ बिल की बेटी उस दिन अपने पिता से मिलने नहीं जा सकती थी, उसने इस ऑफर को ठुकरा दिया था। अगर यहाँ पर उसकी बेटी इस ऑफर को ले लेती तो शायद उस दिन तो बिल की फाइल नहीं निपटती, हो सकता है आगे कभी हो जाए या फिर शायद कभी ना भी होती। जब यहाँ पर ओमैमा की सारी stories खत्म हो चुकी थी तब यहाँ पर पुलिस वाले सामने आए, फोरेंसिक्स वाले सामने आए और उन्होंने बताया कि असल में बिल के साथ क्या हुआ था। उन्होंने कहा कि जिस रात बिल के साथ ये कांड हुआ था उस रात बिल को रस्सियों से बांधा गया था। मतलब कि यहाँ पहले ओमैमा ने बिल को वाइल्ड संबंध बनाने के लिए प्रेरित किया होगा ताकि वो उसके हाथ पैरों को रस्सियों से बांध सके और उसके साथ अलग तरीके से संबंध बनाए। बिल को भी इस चीज का बहुत ज्यादा शौक था, ऐसा ओमैमा ने बताया। बिल को बेड पर बांधने के बाद ओमैमा उसके ऊपर बैठी और उसको सीधा कहा कि तुम्हारी पत्नी कहाँ है।
और तुम अपनी पत्नी को तलाक क्यों नहीं दे रहे हो। बिल उसको शायद समझा ही रहा होगा, लेकिन इसी बीच पैसों के लालच में आकर ओमैमा ने सीधा पैसे ही डिमांड कर लिए बिल के साथ। अब क्योंकि बिल को पता था कि इस तरीके से नए नए रिश्ते में तो वो पैसे नहीं देगा, बेशक वो ऐसे कितने पैसे लुटा दे लेकिन वो अपनी पत्नी को उसके मांगने पर पैसे नहीं देगा। अब जैसे ही पैसे देने से मना किया बिल ने तो ओमैमा को गुस्सा आ गया और उसने साइड में ही बेड के साइड में रखे हुए एक लैंप को उठाया और उस लैंप को सीधा बिल के सर में दे मारा। लैंप सिर में लगते ही बिल बेहोशी की हालत में चला गया और ओमैमा ने देख लिया कि अब बेहोश हो चुका है ये बिल, तो क्यों ना यहाँ पर इसका पूरा काम ही निपटा दिया जाए। तुरंत यहाँ पर एमा ने साइड में ही रखी हुई आयरन यानी कि उस प्रेस को उठाया और उसके सिर में बार बार देकर मारा और साथ ही यहाँ पर उसके बाद उसने ड्रॉर में से कैंची को निकाला और कैंची को भी काफी बार उसके गले में दे देकर मारा। पूरी तरीके से वो कंफर्म हो चुकी थी कि बिल यहाँ निपट चुका है, अब उसको जस्टिस लाश को ठिकाने लगाना है। उसने सबसे पहले उसी कैंची के साथ में उसकी त्वचा को ऊपर ऊपर से काटना शुरू किया और जैसे ही त्वचा सारी कटकर एक पर्दे में आ चुकी थी तब यहाँ पर उसने उसके पहले हाथों को काटा, पैरों को काटा, तब यहाँ पर उसने उसके गले को काटा और पेट और छाती को बीच में से अलग-अलग कर दिया। अब इतने सारे हिस्से बन चुके थे, अब इन हिस्सों को अलग-अलग करके ठिकाने भी लगाना था, लेकिन अभी भी हिस्से काफ़ी बड़े-बड़े थे। अब इन हिस्सों को अलग-अलग छोटे-छोटे हिस्सों में काटा गया और इतनी सटीकता से काटा गया कि मुझे अभी तक विश्वास नहीं हो रहा कि ये लड़की ये काम पहली बार कर रही हो। ये इतने प्रो तरीके से काट रही थी, इतने साफ तरीके से कि ऐसा लग रहा था जैसे ये पहले से ही ये काम काफी बार कर चुकी हो। ऑटोप्सी रिपोर्ट में सामने आया कि बिल की मौत ब्लंट फोर्स ट्रॉमा की वजह से हुई है। पुलिस को लगभग यहाँ पर बिल का सारा शरीर मिल चुका था, उसके सारे हिस्से मिल चुके थे, लेकिन अभी भी कुछ एक किलो कम था। जी हाँ, लास्ट रिपोर्ट के मुताबिक जब बिल अंतिम बार हॉस्पिटल में गया था तब यहाँ पर उसका वेट चेक किया गया था और उस रिपोर्ट में उसका वेट अलग था और जो पुलिस को टुकड़े मिले जब उनका भार किया गया तब वहां वो हल्के आ रहे थे, मतलब कि अभी भी कुछ एक किलो बॉडी के पार्ट्स बिल के मिसिंग थे। अब पुलिस वालों को उसके बारे में लगा कि हो सकता है ओमैमा ने पहले ही इन टुकड़ों को कहीं ना कहीं ठिकाने लगा दिया हो। रात के टाइम पर ही आसपास के बड़े इलाके में कूड़े के अंदर छानबीन पुलिस द्वारा की गई, लेकिन पुलिस वालों को कुछ नहीं मिला। तब यहाँ पर ओमैमा ने पुलिस वालों को बुलाया और कहा कि बाबूजी ढूंढने की जरूरत नहीं है, वो टुकड़े आपको कभी मिल ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वो पेट में मेरे पच भी चुके हैं और मैं उन्हें अपने शरीर से बाहर निकाल भी चुकी हूँ। ये चीज़ जब पुलिस वालों ने सुनी तो उनका दिल दहल गया कि एक लड़की अपने ही पति को मारकर कैसे खा सकती है। जब पुलिस वालों ने उसे डिटेल में पूछा कि बता क्या किया था, तब उसने बताया कि उसकी जो साथल होती हैं, जो हमारी थाइज होती हैं, उन थाइज से कुछ मांस के टुकड़ों को अलग-अलग तरह से उसने काटा और उनके बारबेक्यूज़ को तैयार किया और बारबेक्यूज़ को उसने क्रैनबेरी सॉस के साथ खा लिया। इसके बाद यहाँ ओमैमा ने पुलिस वालों से कहा आराम से बैठकर कि बाबूजी मुझे तो बस ये पता है कि इस दुनिया में सबसे डिलीशियस चीज़ जो मैंने आज तक खाई है वो कुछ और नहीं बल्कि बिल का मांस था। जब मैंने उसके मांस को खाया तब उसको यकीन मानिए अनंत सुख की प्राप्ति हो गई थी। ट्रायल के दौरान यहाँ पर कोर्ट में खड़े होकर ओमैमा ने जज से कहा कि हमारी जो शादी है, जो हमारा पूरा का पूरा रिलेशन है, वो सिर्फ और सिर्फ चार हफ्ते का रहा, एक महीना भी पूरा नहीं हुआ था और उससे पहले ही उसने फाइल निपटा दी। लेकिन यहाँ उसने कोर्ट में कहा कि इन चार हफ्तों में उसका समय बहुत ज़्यादा बुरा रहा है, हमेशा बिल उसे मारता पीटता रहता, लेकिन मुझे तो नहीं लगता कि बिल ने ऐसा कुछ किया होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वो अपनी नई पत्नी को लेकर, इतनी छोटी उम्र की पत्नी को लेकर बहुत ज़्यादा खुश था। वो तो अपने रिश्तेदारों से उसको मिलवा रहा था, रिश्तेदार नहीं मान रहे, रिश्तेदार उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे, वो बात अलग है, लेकिन अगला वो तो बेचारा खुश ही था। जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे का समय आ चुका था, मतलब कि अब यहाँ पर तकरीबन एक साल से थोड़ा ज़्यादा समय बीत चुका था और अब यहाँ फाइनली ओमैमा के ऊपर सारे आरोप साबित हुए और उसके ऊपर सेकंड डिग्री मर्डर के चार्जेस लगे। उसको यहाँ जज ने 28 साल की सज़ा सुनाई और उसको जेल में डाल दिया गया। लेकिन यहाँ जेल में रहते हुए ओमैमा को एक और आदमी मिल गया। जी हाँ, ये आदमी भी बहुत ज़्यादा अमीर था और उसकी उम्र उस टाइम पर 70 साल के आसपास की थी, लेकिन यहाँ वो आदमी विकलांग था और जेल में अपनी सजा पूरी कर रहा था। दोनों ने जेल में रहते हुए ही शादी कर ली। वो आदमी बहुत मोटी फर्म था और जैसे ही शादी करी उसके कुछ टाइम बाद ही वो आदमी निकल भी लिया और उसकी जितनी भी संपत्ति थी लीगली रूप से यहाँ ओमैमा की हो चुकी थी। खैर यहाँ एंड में आते आते जेल में रहते हुए ही सही ओमैमा अमीर बन चुकी थी। उसकी जो पैसों की भूख थी वो पूरी हो चुकी थी, बहुत सारा पैसा उसे मिल चुका था उस आदमी से, लेकिन वो आदमी ही नहीं रहा। खैर पैसा मिल चुका था तो वो भी ओमैमा के लिए बहुत ज़्यादा काफ़ी था। लेकिन यहाँ कुछ बातें हैं जो मुझे आपसे इस case के बारे में करनी है। आज की हमारी सोसाइटी कैसी बन चुकी है, सिर्फ पैसों के लिए ही लोग किसी की जान के साथ भी खेल जाते हैं। ये तो चलो बहुत लंबे चौड़ी बात हो रही है, बहुत मोटी मोटी प्रॉपर्टीज़ की बात हो रही है, बहुत मोटे पैसे की बात हो रही है। मैंने तो न्यूज़ में देखा है, मैंने तो खुद बहुत पास से फील किया है, लोग पाँच दस रुपये के लिए, पचास रुपये के लिए किसी का मर्डर कर देते हैं और उनको उसके लिए कोई गिल्ट भी फील नहीं होता, कोई प्रायश्चित भी नहीं होता। क्या एक जान की कीमत सिर्फ पैसों से लगाई जा सकती है? मुझे तो ये जानकर ही बहुत ज़्यादा दुख भी होता है। जब मैं इस case के बारे में पढ़ रहा था, जब मैं इस case के ऊपर अपनी स्क्रिप्ट लिख रहा था, तब मुझे अंदर से बहुत ज़्यादा अजीब लग रहा था कि कैसे एक लड़की तेईस साल की सिर्फ पैसों के लालच में अगर अपना पूरा फ्यूचर ख़राब कर रही है, छप्पन साल के आदमी से शादी कर रही है और दूसरा यहाँ उसको मार भी रही है, तीसरा यहाँ पर वो पुलिस वालों के आगे अलग-अलग कहानियाँ बना रही है कि कैसे एक शैतान ने आकर उसे कहा कि अपने पति को मार दो और उसने मार भी दिया। खैर वो तो सब तो झूठ था, लेकिन फाइनली उसने अपने पति को मारकर खाया भी है। ये चीज़ सच में बहुत ज़्यादा क्रूशियल थी, ये बहुत ज़्यादा क्रिटिकल थी। इस case को देखकर आपको एक चीज़ तो समझ आ गई होगी कि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती। बाहर से इंसान कुछ अलग दिखता है, अंदर उसके मन में क्या चल रहा है ये आप कभी भी नहीं जान सकते। इसको जानने का सिर्फ एक ही तरीका है, आपको उसके साथ रहना पड़ेगा और बहुत लंबे टाइम तक रहना पड़ेगा।
शायद हो सकता है कि कभी भी वो व्यक्ति अपना असली चेहरा आपको ना दिखाए और हो सकता है बहुत जल्दी भी दिखा दे, जैसे कि इस case में ओमैमा ने चार हफ्ते की शादी में ही निपटा दिया अपने पति को। और मैंने तो ऐसे ऐसे केसेस भी देखे हैं कि चालीस चालीस साल तक लोगों को पता ही नहीं होता कि जिनके साथ वो शादी करके आए हैं, जिनके साथ वो रह रहे हैं, उनका आखिर पास्ट क्या रहा है, वो आखिर अपनी ज़िंदगी में क्या करके आए थे और उनकी असल पहचान है क्या। मैंने बहुत सारी ऐसी stories देखी हैं। अगर आपको उन सब के बारे में जानना है तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको उनके भी एग्जांपल दे सकता हूँ। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। यहाँ पर मैं ऐसी ही छोटी-छोटी stories की रील्स डालता हूँ, तो प्लीज़ आप मुझे वहाँ फॉलो ज़रूर कर लें। खैर, पिछली वीडियो का शाउट आउट आप सभी को यार, यकीन मानिए दो हज़ार से ज़्यादा कमेंट्स आ चुके थे लास्ट वीडियो पर, क्योंकि आप सभी ने मुझे शादी की विशेष डाली थी। And thank you so much यार। और देखते हैं आगे कैसा होता है शादी के बाद का जीवन। सो, आप सभी के लिए वो शाउट आउट है। मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।